हलो गाइज वैलकम बैक टू मैं चैनल आज का ब्लॉग हम सुरू करते हैं तो दो तीन देन से मेरी वीडियो कुछ अच्छे से नहीं गई क्यूंकि थोड़ा तवियत भी कम जो था मेरा मतलब तवियत खराब था इसके लिए अच्छा ब्लॉग नहीं जा पाया तो कुछ अब लोग कैसे हैं उमीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं ब्लॉग इस्टार्ट करती हूं नई एनर्जी के साथ तो मैं पहले जैसे फिर से कोसिज करूंगी कि अच्छा ब्लॉग बनाने का ठीक है तो शुरू करते हैं अपना ब्लॉग तो मैं और दिखाती हूं कि सांसाम का टाइम है अभी करीब बज रहा है देख के बताती हूं कि ता बज रहा है अभी पांच बच्ख के बीस म्यट हो रहा है तो अभी पांच बच्छकी कि रात खाने की तियारी करें तो चलिए देखिए कैसे कीचन मेरा भूसकेट मैंने लिया था बहुत अच्छा है बहुत यूसपूल है अब ये बरतल रहे थी अब को गाहा रहा कि अब यह सबघा ना है और different चावाल तक सब्चाली करके बर्तन को दूना है इसमें उस्ती आप आपने देखा था न वह जो लगा है इस दिवाल पर लगवादू इस सटे हुए या फिर उस दिवाल पर देखते हैं कहा लगता है विशिल हल यही पे है तो देखिए मैंने क्या देखा यहाँ पे यह देखिए चिपकली, वह भी नीचे है पहोट डग रहा है कहीं आ रहा है दिख रहा है इतना अराम से बैटा आ है मेरी मेरी कीचन थोड़ा काम है बाकी है जैसे कि मसाला होता है तो समान रखने के लिए रैक सोच नहीं हूं कि इदर लगवाने को तो अभी छिपकली का क्या किया जाए समझ में नहीं आ रहा है यह जाएगी नहीं जब से काम होगा नहीं इंजरी बना लो यह बाहरी बना लो बाहरी उदर बना लो उसको भी डल लग रहा है तो रात को तो छिपकली के डर से ऐसे तैसे काम हो गया तो यह सुबा का क्लीप है तो सुबा यह बच्चे स्कूल चले गए हैं तो यह अपना काम सुरू कर दिये हैं कोई मिस्तरी नहीं बुलाया था हम लोगों ने यह खुछ से इसको कज दिये हैं तो यह चमच और पॉनी टांगने का रैक है तो छोटा सा है अच्छा है काफी चीजे इसमें टंगा जाता है तो यह लगा था यहां पर यह देखिए यह दो होल है ना यहां लगा था तो मचमच टांगने के लिए और यहां पर वो जो रात को दिखाया था मैंने रैक खड़ा था उसको यहां लगा दी यह दबा फिर लगा के इसके बीच में थोड़ा थोड़ा सा होल था तो उसको वो यह सफेद सफेद क्या बोलते इसको सफेद सिमेंट है सफेद सिमेंट इसम इसमें समान रख लेंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ इसमें समान रख के तो ये देखिए आज का ब्लॉग मेरा यही तक का आप मिलेंगे नेक्ट ब्लॉग में